एक बार फिर से मेरे YouTube channel the English diary पर और मैं हूँ आपका दोस्त विजय और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की परीक्षा कैलेंडर की। हालाँकि आप सभी को परीक्षा कैलेंडर आप सभी ने में भी देख लिया होगा, लेकिन फिर भी इससे रिलेटेड कुछ डिस्कशन कर लेते हैं और साथ ही साथ आपके एल टी एग्ज़ाम से रिलेटेड जो कि आप दे चुके हैं उससे संबंध में भी और आगे कैसे अब आपको स्ट्रैटेजी बनानी है अपने आने वाले भविष्य के लिए, इसके बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले आपको मैं बता दूँ कि माध्यमिक में जो आपका शिक्षा विभाग है उसकी जो परीक्षा कैलेंडर जो नया आया है 30 अगस्त 2024 के अकॉर्डिंग, तो इसमें आपकी जो लेक्चरर की परीक्षा इन्होंने मेंशन की हुई है, देखिए राजकीय इंटर कॉलेज प्रवक्ता वाला 2024, इसकी जो तिथि दी हुई है वो दी हुई है 6 अप्रैल 2025 और ये स्क्रीनिंग परीक्षा की तिथि है। माध्यमिक शिक्षा विभाग में चौदहवें नंबर पर जो है सीरियल नंबर फोर्टीन पे ये दिया हुआ है, यानी इसके अकॉर्डिंग 6 अप्रैल 2025 को आपकी जो है स्क्रीनिंग परीक्षा यानी पेपर फर्स्ट होगा और उसके एक डेढ़ महीने दो महीने के अंतराल में जो है आपकी मुख्य परीक्षा होगी या तीन महीने के अंतराल में आपकी मुख्य परीक्षा होगी। तो यानी हम ये कह सकते हैं सिंपली कि जो आपका एग्ज़ाम है वो अप्रैल 2025 में होने वाला है। तो इसके हिसाब से अगर इस वैकेंसी का नोटिफिकेशन की बात हम करें तो ऑब्वियस सी बात है किसी भी वैकेंसी का नोटिफिकेशन उसके दो चार महीने पहले आ जाता है या तीन महीने पहले आ जाता है। तो मे बी नवंबर दिसंबर जो है दिसंबर इन दो मंथ में इसके आने की संभावना है और बहुत जल्दी भी आ सकता है, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन समय तो यही है, एग्ज़ाम तिथि यही है, तो नोटिफिकेशन जाहिर सी बात है कि कुछ समय के बाद आ जाएगा। जैसे सितंबर चल रहा है, मे बी अक्टूबर नवंबर या दिसंबर तक आए या जनवरी में आए, ऐसा भी हो सकता है कि जनवरी में नए साल में इसका जो है नोटिफिकेशन आए। लेकिन आप सभी को अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है। इसमें एक और बात दी है राजकीय पॉलिटेक्निक वाला भी, तो प्राविधिक शिक्षा विभाग जिसको कहते हैं, राजकीय पॉलिटेक्निक संस्थानों में प्रवक्ता परीक्षा 2024 सिविल इंजीनियरिंग मैकेनिकल इंजीनियरिंग की जो परीक्षा है वो 22 फरवरी 2025 को है और राजकीय पॉलिटेक्निक संस्थानों में प्रवक्ता परीक्षा 2024 सामान्य हिंदी एवं सामान्य अंग्रेजी, तो इनकी जो परीक्षाएँ हैं वो 23 फरवरी को हैं और इसमें प्रधानाचार्यों की मार्च 2025 में है। तो यानी सिंपली ये है कि जो भी नोटिफिकेशन आने वाले हैं प्रवक्ता संवर्ग के वो इस साल के अंत में आएँगे, यानी नवंबर दिसंबर के समय में जो है नोटिफिकेशन आएँगे। तो आप सभी लोग अपनी प्रिपरेशन जारी रखें और ख़ासतौर पर एलटी वालों के लिए मैं कहना चाहूँगा जिन्होंने अभी एलटी एग्ज़ाम दिया है तो उनके लिए एक अच्छा चांस है, क्योंकि सिंपली आपको एक अच्छा टाइम पीरियड मिल रहा है। अगर आप सितंबर से टाइम लगाओगे तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, तो यहाँ पर सीधे सीधे अप्रैल की बात की गई तो सिक्स मंथ का जो आपको टाइम पीरियड मिलेगा। तो इसमें क्या है कि जो आपके एक्स्ट्रा राइटर ऑथर्स हैं, इंग्लिश सब्जेक्ट में स्पेशली बात कर रहा हूँ, तो वो आप कवर कर सकते हैं और साथ ही साथ स्क्रीनिंग परीक्षा के लिए भी आप छः महीने के अंदर प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो ये एक अच्छा टाइम है। छः महीने स्क्रीनिंग परीक्षा और प्लस सब्जेक्ट को अगर आप लेके चलेंगे तो कुल मिला के छः महीने के बाद तो आपका स्क्रीनिंग है, फिर एक दो महीने और मिलेंगे, तो आठ महीने का टाइम है आपके पास मेंस में बैठने के लिए। तो आप इस समय का फ़ायदा उठा सकते हैं और जो है जो गलतियाँ, जो मिस्टेक्स आपसे एलटी में हो गई या आपने जो अच्छा परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस जो है एलटी में दिया है, आप आगे लेक्चरर में भी जो है सिलेक्शन पा सकते हैं। आप ज़रूर कोशिश कीजिएगा। और आज की इस वीडियो में मैं खास तौर पर आपसे बात करूँगा, देखिए एलटी का जो फ़िलहाल अभी इसके बारे में कुछ बातें भी चल रही हैं कि भर्ती को रद्द करने के लिए कई सारे अभ्यर्थी जो हैं यू के ट्रिपल एस सी के, आपने देखा होगा ऑफिस के बाहर नारेबाजी वगैरह कर रहे थे। तो देखिए ये मामला बड़ा पेचीदा है, इसके संबंध में कुछ कहना मतलब ये है, समझ लो कि ये एक गलत विषय हो जाएगा, तो इस पर हम ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे। लेकिन इतना ज़रूर है कि जैसे कि हमेशा एलटी भर्ती में होता आया है, इस बार भी उसकी संभावनाएँ पूरी पूरी नज़र आ रही हैं। और वो क्या चीज़ है जो संभावनाएँ नज़र आ रही हैं, देखिए होता क्या है कि एग्ज़ाम देते हैं कई मेहनती परीक्षार्थी, सभी मेहनत करते हैं, ऑब्वियस सी बात है, जो फेल हो या जिसका सिलेक्शन होता है जिसका नहीं होता, मेहनत सभी करते हैं, लेकिन नंबर ऑफ़ सीट्स जो है वो लिमिटेड होती है, हर किसी का चयन तो नहीं हो सकता। तो हमेशा ये होता है जब भी एलटी परीक्षा आई, मामला कोर्ट में जाता है और कोर्ट में जाने के बाद जो वैकेंसी है वो दो साल ढाई साल कोर्ट में लटके रहती है। उसके बाद फाइनली उसका कोई डिसीजन आता है और उस पूरे टाइम पीरियड के बीच में बड़ा नुकसान होता है। तो अल्टीमेटली सीधे उन स्टूडेंट्स, उन कैंडिडेट्स का होता है जिन्होंने सालों की मेहनत की होती है। अब इसमें कौन जो है इसमें दोषी है कौन नहीं है, इस पर मैं बिल्कुल भी अपना डिसीजन नहीं दूंगा, लेकिन मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि अक्सर एलटी भर्ती में यही होता है, क्योंकि उत्तराखंड में आज तक की जो भी एलटी की भर्तियाँ हुई हैं उन सभी में ये चीज़ लगातार होती आई, तो ये होता ही है और नुकसान जो है इसमें अभ्यर्थी को होता है। तो फ़िलहाल मैं इस पर ज़्यादा चर्चा नहीं करूँगा और हम कट ऑफ से रिलेटेड जो है सर्वे चल ही रहा है, अब आपको जल्दी इसके अनाउंसमेंट भी करते हैं कि किस हिसाब से इस साल की एलटी इंग्लिश की जो है फाइनल कट ऑफ रह सकती है। हालांकि मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया कि दो तीन नंबर का ज़्यादा डिफरेंस रहेगा, कुछ विषयों में नीचे की तरफ आ सकती है, थोड़ा नीचे रहने की संभावनाएँ तो हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ कि कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और बहुत एजुकेटेड, बहुत मेहनती छात्र जो हैं काफ़ी अच्छे नंबर भी लेके आ रहे हैं, जिन्होंने काफ़ी स्टडी करी है। तो अभी कुछ कहने आ, मतलब कहने का समय नहीं है कि डायरेक्टली हम आपको ये बता दें कि ऐसी ऐसी आपकी मेरिट रहने वाली है, कट ऑफ रहने वाली है। सर्वे चल रहा है, जिस हिसाब से लोग अपने मार्क्स बताएंगे फाइनली हम आपको बताएंगे। लेकिन आज की इस वीडियो में मेनली जो बात हम कर रहे हैं राजकीय इंटर कॉलेज में जो है प्रवक्ता संवर्ग की भर्ती के बारे में करें तो अप्रैल 2025 में आपकी स्क्रीनिंग परीक्षा होगी। तो दोस्तों आप सभी में से कई सारे अभ्यर्थी जानना चाहते हैं स्क्रीनिंग से रिलेटेड जो फर्स्ट टाइम अपेयर होंगे इस एग्ज़ाम में कि क्या इसका जो है सिलेबस रहता है, तो हम आपको सिलेबस से रूबरू कराते हैं। और यही सिलेबस जो है मेरे टेलीग्राम ग्रुप जो कि दी English Diary का टेलीग्राम ग्रुप है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मैं जो है उसका लिंक प्रोवाइड करा दूँगा, आप ज़रूर वहाँ से जो है ज्वाइन कर लेना ग्रुप और वहाँ पे आपको स्क्रीनिंग परीक्षा का ये जो है सिलेबस मिल जाएगा। तो देखिए, स्क्रीनिंग परीक्षा की जब हम बात करते हैं तो कई बार क्या है कि अभ्यर्थियों का कहना यह है कि अरे पहले स्क्रीनिंग परीक्षा दो, अगर वही सेलेक्ट नहीं, उसी से मैं नहीं निकला तो फिर मेंस जो ये बाकी के राइटर वगैरह हैं इंग्लिश के, इनको पढ़ने से क्या फ़ायदा है। लेकिन मैं आपको बता दूँ कि स्क्रीनिंग परीक्षा में भाषा से संबंधित जो अगर हम बात करें ख़ासतौर पर इंग्लिश में, तो कट ऑफ इतनी हाई फाई जाती ही नहीं है। आप एक सिंपली ये देखिए कि यहाँ पर मैं आपको ये दिखा रहा हूँ, ये उत्तराखंड विशेष अधीनस्थ शिक्षा प्रवक्ता संवर्ग सेवा सामान्य तथा महिला शाखा की सीधी भर्ती के रिक्त पदों पर चयन तो परीक्षा योजन स्क्रीनिंग परीक्षा वस्तुनिष्ठ प्रकार 2020 के अकॉर्डिंग यहाँ पर मैं आपको सिलेबस दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ पर शिक्षण अभिरुचि एवं सामान्य अध्ययन टोटल डेढ़ सौ नंबर की परीक्षा होती है और दो घंटे का इसमें समय रहता है। डेढ़ सौ अंक का जो है आपका क्वेश्चन पेपर रहेगा। और मैं आपको बता रहा हूँ जनरल ओपन में लास्ट जो ईयर है उसका जो कट ऑफ रही थी वो मे बी सेवेंटी मार्क्स रही थी। तो आप सोचिए seventy to seventy five marks one fifty में से क्या ही होते हैं, ठीक है। मतलब मान लीजिए पचास परसेंट नंबर आपको लेके आने हैं तो स्क्रीनिंग परीक्षा जो है आप पास कर सकते हैं। हालांकि इसके बारे में बीच में खबरें आ रही थी कि इसमें ऐसा भी इस बार हो सकता है कि केवल और केवल आपको क्वालिफाइंग मार्क्स लाने पड़े, क्योंकि लास्ट ईयर क्या हुआ था कि कई सारे ऐसे अभ्यर्थी जिनकी आ, कमांड मेंस में काफ़ी अच्छी होगी, उनका सब्जेक्ट काफ़ी अच्छा था, लेकिन वो स्क्रीनिंग में रह गए, तो इसके वजह से वो मेन मुख्य परीक्षा में नहीं बैठ पाए। लेकिन फिर भी अभी फ़िलहाल आपको अपना माइंडसेट ये रखना है कि हमें स्क्रीनिंग की तैयारी करनी है और डेढ़ सौ में से पचास परसेंट मार्क्स लाना इतनी बड़ी डील नहीं है। क्वेश्चंस आपके यही शिक्षण अभिरुचि से रिलेटेड भी आएंगे, कुछ उत्तराखंड से रिलेटेड आएंगे, इसके बारे में हम डिस्कशन करते हैं। देखिए दोस्तों, सारी यात्रा मान लेने और ठान लेने की होती है। अगर आप मान लोगे तो आप बिल्कुल हार जाओगे, अगर आप ठान लोगे तो ये चीज़ें इतनी बड़ी डील आपके लिए नहीं होंगी। डेढ़ सौ नंबर नेगेटिव मार्किंग पद्धति अपनाई जाएगी, यानी ऋणात्मक मूल्यांकन भी होगा, ये इसमें स्पष्ट किया गया है। स्क्रीनिंग परीक्षा में आपका शिक्षण अभिरुचि से रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो टोटल 40 मार्क्स के हैं। 40 नंबर का आपका स्क्रीनिंग में शिक्षण अभिरुचि पूछा जाएगा। तो आप इसमें देखिए, भारतीय शिक्षा व्यवस्था में राधा बहुत सारे आयोग दिए हुए हैं, शिक्षण दक्षता, संप्रेषण, मूल्य आधारित शिक्षा और कक्षा अनुशासन, विद्यालय अनुशासन, विद्यालय में अनुपस्थिति व विद्यालय छोड़ने के कारण समाधान, कंप्यूटर, शैक्षिक तकनीकी, शिक्षा व्यवसाय, विद्यार्थियों के व्यक्तित्व विकास में शिक्षक की भूमिका। ये बहुत ही नॉर्मल टॉपिक्स हैं, एक बार पढ़ेंगे तो ये 40 मार्क्स में से आपके मैक्सिमम मार्क्स आप कवर अप कर सकते हैं अपनी इस स्क्रीनिंग को, स्क्रीनिंग में जो है क्वालिफाई होने के लिए। तो देखिए, मैंने आपको बोला कि 50% मार्क्स या सिक्सटी फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स भी अगर आप मान के चलते हो तो ये इतना बड़ी डील नहीं है। 40 नंबर का आपका शिक्षण अभिरुचि है। उसके बाद और मैं आपको फिर से बता दूं कि ukpsc जो शिक्षण अभिरुचि पूछता है वो बिल्कुल सिलेबस के अकॉर्डिंग पूछता है, आप पुराने क्वेश्चन पेपर्स उठा सकते हैं। इसके बाद जो सामान्य अध्ययन है वो है 35 नंबर के क्वेश्चन, जिसमें कि आपका राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय महत्व की समसामयिकी घटनाएं, खेलकूद एवं मनोरंजन और भारत का इतिहास, जिसमें प्राचीन, मध्यकालीन, आधुनिक, शॉर्ट में जो है आप इसको भी अच्छे से तैयार कर सकते हैं। भारत का विश्व का भौगोलिक ज्ञान, प्राकृतिक संसाधन, ये सारी जो छोटे मोटे टॉपिक्स हैं सभी चीज़ें इसमें आ जाती हैं, तो ये आपको पढ़ना है जो कि 35 मार्क्स का है। इसके बाद 30 मार्क्स में तो आपको पता है कि, जो नेक्स्ट आएगा इसमें उत्तराखंड राज्य संबंधी जानकारी, या कि यानी कि जो उत्तराखंड है वो 30 नंबर की इसमें आती है। तो उत्तराखंड में भी बेसिक क्वेश्चंस ही इसमें आते हैं, जैसे सामान्य भूगोल, सामान्य इतिहास, और इसमें भी प्राचीन काल, मध्यकाल करेक्ट बताया हुआ है कि निवास करने वाली जातियां, प्रजातियां, राजवंश, कुलिंद, पौरव एवं कत्यूरी को आपको पढ़ना है। उत्तर कत्यूरी, चंद और पंवार राजवंश को पढ़ना है। आधुनिक में गोरखा, ब्रिटिश काल, स्वाधीनता आंदोलन, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद परिदृश्य, उत्तराखंड के समाज की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, ये आपको पढ़नी है। और प्राकृतिक संसाधनों के बारे में भी सेम यही सारी चीज़ें इन्होंने एक चीज़ बताया है क्या क्या पढ़ना है, शिक्षण प्रशिक्षण संस्थान पढ़ने, रीति रिवाज, उत्सव, मेले, कुली बेगा, डोला पालकी, वन आंदोलन, पृथक आंदोलन, ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। और जब आप इनको पढ़ेंगे तो ऑब्वियस सी बात है तीस, तीस और चालीस, सत्तर, सत्तर और पैंतीस, एक सौ पाँच, तो एक सौ पाँच नंबर का तो यही हो गया। आगे सामान्य बुद्धि परीक्षण, जहाँ पर आपको रीजनिंग मिलेगी, जहाँ आपको थोड़े बहुत मैथ्स के क्वेश्चंस भी होंगे, जहाँ पर प्रॉफिट लॉस, ठीक है, समय, दूरी, महत्तम, लघुत्तम, समावर्तक इत्यादि ऐसे क्वेश्चंस इसमें आपको मिलेंगे। रेलगाड़ी कैलेंडर से रिलेटेड, आंकड़ों से संबंधित, तो रीजनिंग से रिलेटेड भी क्वेश्चन आपको मिलेंगे। इसके बाद 20 मार्क्स का आपका जो बेसिक हिंदी आएगा, पर्यायवाची, विलोम, तद्भव, तत्सम, वाक्यांश के लिए एक शब्द, उपसर्ग, प्रत्यय, वर्तनी शुद्ध, वाक्य शुद्धि, समास, समास विग्रह, संधि, संधि विच्छेद, मुहावरे, लोकोक्तियाँ। और इसके ये है आपका टोटल, मतलब यहाँ पर 150 नंबर का पेपर। तो 20 नंबर की हिंदी है, ठीक है, जो मेनली आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगी। शिक्षण अभिरुचि 40 नंबर की है तो कितना हो गया 60। और अगर एक पल के लिए सामान्य बुद्धि परीक्षण आपके लिए प्रॉब्लम भी क्रिएट करती है, तो अगर आप इसको स्किप कर रहे हैं तो आपके लिए उत्तराखंड संबंधी ज्ञान 30 नंबर, तो यानी 40, 30, 70 और 30, 100 नंबर। 100 नंबर तो ये हो गए आपके, ठीक है। और बाकी आपका रीजनिंग वीजनिंग लगा के आप बढ़िया से, मतलब जो 120 नंबर का इसमें क्वेश्चन पेपर है वो आपको क्वालिफाई करने के लिए इनफ है, लेकिन आपको तैयारी सभी चीज़ की करनी है, रीजनिंग वगैरह भी पढ़नी है। बहुत सिंपल से क्वेश्चंस आते हैं। और इसका जो ओल्ड क्वेश्चन पेपर है वो भी मैं आपको ग्रुप में सेंड कर दूंगा कि कैसा क्वेश्चन पेपर इसका आया हुआ था, तो आप उसको देखेंगे, उसके बाद आप फाइनली डिसीजन लेना कि आपको किस तरह से अपनी तैयारी को अंजाम देना है। अभी से आप जो है एक एक करके आयोग पढ़ना स्टार्ट कीजिए, देखो, मैं ये भी आपको साथ में कहूँगा कि चीज़ों को पैरेलल में चलाएं। आपने एलटी भर्ती में भी एक चीज़ देखी होगी कि एलटी एग्ज़ाम में जहाँ एक तरफ आपका टीचिंग एप्टीट्यूड भी इम्पोर्टेंट रखता था, वहीं दूसरी तरफ सब्जेक्ट भी। तो यहाँ पे आपको वही करना है, आपको एक साथ चीज़ों को लेना है। जैसे अगर आप एक तरफ स्क्रीनिंग की तैयारी कर रहे हैं तो आप अपने शेड्यूल में जो है सुबह का एक टाइम शेड्यूल बना सकते हैं कि आप स्क्रीनिंग के लिए पढ़ेंगे और इवनिंग टाइम से आप अपना सब्जेक्ट पढ़ेंगे, नाइट में सब्जेक्ट पढ़ेंगे। ऐस इस तरह से आप लोग जो है अपना प्रिपेयर करेंगे, अपना जो आपका एक सर, समय सारणी है या अपना जो शेड्यूल है, इस तरह से आप बनाएंगे कि आपको दोनों चीज़ों को पढ़ना है। आपको बिल्कुल भी मन में नहीं सोचना है यार स्क्रीनिंग नहीं होगा तो मैं मेन परीक्षा में तो बैठ नहीं पाऊँगा, पढ़ के क्या बात। देखिए, ऐसा आप बिल्कुल ना सोचें, स्क्रीनिंग परीक्षा अच्छे से कवर हो जाती है, ज़्यादा आपको दिक्कत नहीं आएगी। इतनी सारी चीज़ें आप पढ़ेंगे तो आप ऑटोमेटिकली देख लेना सभी का जो है स्क्रीनिंग क्लियर हो जाएगा। और इसके बाद फिर आप मेंस विषय में आ गए, तो विषय से रिलेटेड तो मैं आपको ऑलरेडी पिछली वीडियो में बता चुका हूँ कि क्या-क्या राइटर्स उसमें पूछे जाते हैं। तो देखिए, ये था एक स्पेशल जानकारी जो कि आपके लिए प्रवक्ता संवर्ग के लिए है और आप लोग के लिए एक अच्छा मौका है। अपनी नेगेटिव एनर्जी को आप यहाँ से रिड्यूस करते हुए आप आगे की तरफ बढ़ें और टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन करें। जल्द ही लेक्चरर से रिलेटेड जो आपके मेनली इंग्लिश सब्जेक्ट के जो कंटेंट हैं उन्हें हम लेके आने वाले हैं, तो आप सभी जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही साथ ग्रुप से जुड़े रहें। ग्रुप को छोड़ने की जो है ज़रूरत आपको नहीं है। कुछ दिन पेंडिंग ज़रूर रहा था क्योंकि मैं ट्रेनिंग में था और ट्रेनिंग की वजह से मैं बिल्कुल भी जो है मुझे समय नहीं मिल पाया, तो आ, मैं जो है चैनल अभी चला नहीं पाया, कुछ दिन आपके लिए वीडियोस नहीं ला पाया। तो बाकी जो है मेरी कोशिश पूरी रहेगी, जितनी भी मदद मेरी तरफ से आप लोगों के लिए हो पाए पूरी कोशिश करूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video.